अब खबर जनपद रूद्र प्रयाक से है जहां विश्व प्रसेद तीवत स्तर के दारनाथ धाम की यात्रा शुरू होने से पहले जुला प्रशासन यात्रा व्रवस्थाओं को ठीक करने में चुट किया इसी कड़ी में जुलाधिकारी सौरव गहरवार ने कहा कि स्वर्श के दारनाथ धाम के कपाट दस मई को खुलने जा रहे हैं जसको लेकर हमारा मुख्या फोकस तीन चर्णों में कारे करने में है ताकि स्टेप वाई स्टेप कारे सही समय पर पूरा हो सके यात्रियों को किसी प्रकार से असुविधा ना हो रूदरप्याग से सत्यपार नेगी के रिपॉर्ट पहला काम है यहां से लेकर के गौरिकुण तक में जिसके आसपास पारकिंग्स, रोड, बॉल पेंटिंग, सफाई विवस्था, घोड़े खचरों के संचालन के लिए उनकी पार्किंग, मतलब पहले घोड़े खचरों के लिए पार्किंग नहीं हुआ करती थी उनके लिए तो दो-ती निस्तल पर वो बनाना, फिर जैसे हमारी लास में गौरिकुण में पार्किंग थी, वो छोटी पार्किंग थी, उसको बड़ा करना जिससे गाड़ियों को आसानी रहे, रोडों को, मारगों को चौड़ा करना, आप गौरिकुण में भी देखेंगे, बहुत से म पाई वेदस्था, हमारे टैन की अवंटन वो सब किया रहे हैं, वो भी अलग का रिकर्ब है, थार्ड हमारा जो सेक्टर है, वो किदारपूरी को ले करके हैं, जहां पर हमारे वो सारी सिस्टम्स रखे जाएंगे, जहां पर जो हमारी केस्थाऊच बनने हैं, जो हमारी पारी खतम हो जाएगी वो कामरी महाप्रारम करेंगे